हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे होंगे इस फोटो में एक बरगद का पेड़ है। यह पे, ये बरगद का पेड़ जो सत्तर यानी सात हजार साल से आज तक ऐसे ही है। इस पेड़ पर सिर्फ तीन पत्ते आते हैं, जबकि बरगद का पेड़ बहुत विशाल होता है। इस पेड़ का तना आज तक एक इंच से ज़्यादा नहीं हुआ और तीन पत्तों के अलावा चौथा पत्ता नहीं आया और यह तीन पत्ते ब्रह्मा, विष्णु, महेश के संकेत है। यह पेड़ सूरत के पास तापी नदी पर स्थित है। Mahabharat ke yodha angraj karan की समाधि है। अब आप सोच रहे होंगे कि युद्ध तो कुरुक्षेत्र हरियाणा में हुआ था तो कर्ण की समाधि सूरत में क्यों दी गई? इसके पीछे कर्ण द्वारा मांगा गया वह वरदान था जिसे भगवान कृष्ण ने पूरा किया। जब कर्ण ने कवच और कुंडल इंद्र को दान में दिए थे, तब इंद्र ने एक शक्तिबाण और एक वरदान मांगा था। इंद्र से एक शक्तिबाण और एक वरदान मांगा था कि मैं अधर्म का साथ दे रहा हूँ, इसलिए मेरी मृत्यु निश्चित है, परंतु मेरा अंतिम संस्कार कुंवारी जमीन पर किया जाए, अर्थात जहां पहले किसी का अंतिम संस्कार नहीं किया गया हो। युद्ध में अर्जुन के हाथों कर्ण का वध हुआ था, तो कृष्णा ने, कृष्ण भगवान ने पांचों पांडवों को बताया कि तुम्हारे बड़े भाई हैं, इनकी अंतिम इच्छा थी कि इनका अंतिम संस्कार कुंवारी जमीन पर किया जाए और मेरी दृष्टि में इस पृथ्वी पर सिर्फ एक ही जगह ही नदी, ताप्ती नदी के पास नजर आ रही है, ऐसी जगह। तब इंद्र ने अपना रथ भेजा और कृष्ण पांचों पांडवों और कर्ण के शरीर को आकाश मार्ग से ताप्ती नदी के पास लाए। यहाँ भगवान कृष्ण ने उस एक इंच जमीन पर अपना अमोघ बाण छोड़ा। बाण के ऊपर कर्ण का अंतिम संस्कार हुआ। कृष्ण ने कहा था कि युगों युगांतर तक इस जगह एक बरगद का पेड़ रहेगा जिस पर मात्र तीन पत्ते ही आएंगे। अब से आज तक बरगद के पेड़ पर चौथा पत्ता नहीं है और ना ही एक इंच से ज़्यादा चौड़ा हुआ है। यहाँ कर्ण का मंदिर बना हुआ है। यहाँ सबकी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। दानवीर कर्ण को, दानवीर कर्ण किसी को खाली हाथ नहीं जाने देते। ऐसे थे दानवीर कर्ण। तो ये थी इस पत्ते और इस बरगद की कहानी। Thank you दोस्तों।